अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम एक Story Book का रिव्यू करने जा रहे हैं। एक ऐसी Story Book जिसे हम बड़े अच्छे तरीके से रेकमेंड कर सकते हैं दो से चार साल के बच्चों के लिए। और ये देखेंगे कि क्या इस Story Book के अंदर वो तमाम विजुअल क्वालिटीज़ मौजूद हैं, आप बाइंडिंग क्वालिटीज़, पेपर क्वालिटीज़ वगैरह मौजूद हैं जो कि दो से चार साल तक के बच्चों को देनी चाहिए और वो उनकी लिंग्विस्टिक और उनकी कॉग्निटिव और उनकी इमेजिनेशन डेवलपमेंट में उन्हें हेल्प आउट करें। तो आज हमारे सामने एक कहानी है जिसको हम थोड़ा सा पढ़ेंगे और बाकी बाद में आप इसे खुद पढ़ेंगे। सो जॉनसन एंड जॉर्डन और लीवी ने ये कहानी लिखी है और इसका नाम है Harold and the Purple Crayon. So सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये इसका टाइटल पेज है और it is very very simple. Harold के हाथ में एक पर्पल क्रेयॉन है जिससे वो मल्टीपल लाइंस बना रहा है। लाइंस बोल्ड हैं, सिंपल है और स्पेस में देखें आप सिंपली देख सकते हैं कि हैरोल्ड कौन है और सिंपली देख सकते हैं कि उसके हाथ में जो क्रेयॉन है वो कितना बड़ा है और वो पर्पल कलर का है। अगले पेज में जो हैरोल्ड ने लाइंस बनाई हैं वो सोच रहा है ये क्या है। तो जब आप ये पेज बच्चों को दिखाएंगे तो वो भी सोचेंगे कि क्या है, ये क्या होने जा रहा है और हैरोल्ड क्या सोच रहा है। तो उसकी सोच को समझने के लिए सबसे पहले उनकी अपनी सोच ट्रिगर्ड होगी and they will going to imagine कि ये हैरोल्ड ने इस पेज पे क्या बनाया है। So that's how it triggered their imagination. आगे हमारे पास दोबारा एक पेज आता है जिसमें सिर्फ लाइंस हैं और पर्पल कलर की लाइंस हैं। सो बच्चे इसे गौर से देख सकते हैं, आप भी देख सकते हैं और आप उनसे सवाल कर सकते हैं, बच्चे आपसे सवाल कर सकते हैं कि एक्चुअली हैरोल्ड ने ये किया क्या है और ये क्या हो रहा है इस पेज के अंदर, आ, ये उसने रैंडमली क्या बनाया है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हैरोल्ड सोच रहा है। उसके बाद हमारी कहानी शुरू हो जाती है जो मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के सुनाती हूँ। One evening, after thinking it over for some time, Harold decided to go for a walk in the moonlight. और हैरोल्ड आसमान की तरफ देख रहा है। आसमान की तरफ देखते हुए हैरोल्ड को एहसास हुआ there wasn't any moon and Harold needed a moon for a walk in the moonlight. Definitely moonlight तो तभी होगी ना जब वहाँ पे मून होगा, और मून था नहीं, तो हैरोल्ड ने डिसाइड किया कि अब मैं मून खुद बनाने जा रहा हूँ। सो बच्चों कोई इमेजिनेशन यहाँ कैसे ट्रिगर होगी, आप देख सकते हैं कि हैरोल्ड ने अभी मून कंप्लीट नहीं किया और ये कौन सा मून है, ये किस फेस का मून है, और बच्चे सोच सकते हैं कि यहाँ कौन सा मून हो सकता था। सो, इस पेज में अब उसे कहीं जाना है तो उसे अपना रास्ता बनाना है। So what he did, he made a long straight path so he wouldn't get lost. जाहिर है कहीं वो गुम ना हो जाए इसलिए उसको अपना रास्ता तो ड्रॉ करना ही पड़ेगा।
And he set off on his walk, taking his big purple crayon with him. और उसने अपनी वॉक शुरू कर दी। लेकिन जब वो थोड़े आगे गया तो उसे एहसास हुआ कि ये रास्ता कहीं भी नहीं जा रहा। सो उसने उस स्ट्रेट लाइन को छोड़ दिया और उसके बाद उसने क्या किया? So he left the path for a shortcut across a field and the moon went with him. और चांद उसके साथ साथ चलता जा रहा है। अब आगे क्या हुआ? आगे एक लंबी कहानी है। हेरल्ड एक जर्नी पे है, एक एडवेंचर पे है, उसके हाथ में क्रेयॉन है और वो तमाम चीज़ें खुद बना रहा है। सो बच्चे इमेजिन कर सकते हैं कि आगे हेरल्ड को और क्या क्या बनाना चाहिए और कहाँ कहाँ जाना चाहिए। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, इसे आप ज़रूर पढ़िएगा और देखिएगा कि ये आपकी क्यूरोसिटी और इमेजिनेशन को कितने सिंपल क्लियर विजुअल्स के साथ ट्रिगर करती है। सो नेक्स्ट स्लाइड तक के लिए best of luck and thank you so much.